हरे कृष्णा। क्या नक्षत्र ग्रह हमारा भविष्य तय करते हैं? क्या ये हमारे ग्रह जो है, ग्रह मंडल हमारा कर्मों पे इफेक्ट करते हैं? बिल्कुल इफेक्ट करते हैं, क्योंकि हम मनुष्य अलग-अलग कर्मों करते हैं, उन अलग-अलग कर्मों का अलग-अलग फल हमको मिलता है। अलग-अलग नक्षत्र में रह के हमारी सब हमारी तालिका बनती है, हमारी कुंडली बनती है। तो कुंडली, ग्रह, नक्षत्र ये बिल्कुल कार्य करते हैं। लेकिन, लेकिन अगर आपको मैं इसको एक सरल एग्जाम्पल से समझाता हूँ, इसको हम समझेंगे, क्योंकि हम जब हमारे पास चार पुरुषार्थ है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। जब हम पुरुषार्थ करते हैं, जब हम कभी भी पुरुषार्थ करते हैं तो हमारा कर्म विचलित होता है, हमारा कर्म हिलता है। जब हमारा कर्म हिलता है तो हमारे नक्षत्र हिलते हैं, हमारे ग्रह हिलते हैं। जब हम पुरुषार्थ करते हैं, जैसे हमारे कर्म में, हमारे नक्षत्र में ऐसा लिखा है कि हमको एक लाख रुपया मिलेगा, लेकिन हम बहुत मेहनत करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं और कमाने के लिए भागते हैं, हम दस लाख रुपए तक कमा सकते हैं। हाँ बिल्कुल कमा सकते हैं, क्योंकि वो हमारे भाग्य में चाहे लिखा है नहीं लिखा, लेकिन हमारे पुरुषार्थ ने हमारे भाग्य को सिद्ध कर दिया और दस लाख रुपया एक लाख के बदले आपके पुरुषार्थ आपको उसको बना लेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आपको सुख जो है वो एक लाख का ही मिलेगा, नौ लाख का आप सुख नहीं ले पाओगे। तो सुख और दुख के आधार पर नक्षत्र ग्रह कार्य करते हैं, लेकिन पुरुषार्थ के आधार पर कोई कार्य नहीं करते। तो हम इसको समझ सकते हैं। तो पुरुषार्थ, तो इसका मतलब पुरुषार्थ करना चाहिए नहीं, पुरुषार्थ जरूर करना चाहिए, लेकिन उस पुरुषार्थ के अंदर अगर हमारा पंचम पुरुषार्थ भक्ति प्रेम हो और हमारा शुद्ध पुरुषार्थ हो और हमारा पुरुषार्थ मोक्ष के लिए हो, तो जितने भी ग्रह हैं नक्षत्र है उल्टा हमको सपोर्ट करते हैं, उल्टा हमारा फेवर करते हैं। और भगवान जो भगवान के कार्यों में लगा रहता है, भगवान उनको जितने भी नक्षत्र और जितने भी ग्रह हैं वो सपोर्टिव बन जाते हैं। तो इसलिए नक्षत्र ग्रह कार्य करते हैं। लेकिन अगर हमारा भक्ति, हमारा पुरुषार्थ, हमारा मोक्ष द्वारम तो ये है, तो हमारा सब कुछ मोक्ष द्वारम अब आपनोति, तो हमको मोक्ष द्वार मिल जाता है। तो इसलिए हमें मुक्ति के लिए सदैव और सदैव आध्यात्मिक कार्य करने चाहिए। और आध्यात्मिक कार्य जब भी हम करेंगे, जब भी हम आध्यात्मिक कार्य में रहोगे, हमारे नक्षत्र, हमारे ग्रह हो सकता है हमको शुरू में डिस्टर्ब करे, लेकिन धीरे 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 वो सपोर्ट करने लगते हैं। आध्यात्म का ये फ़ायदा। इसलिए जब आप आध्यात्म स्तर पर होते हो, जब आप आध्यात्मिक स्तर पर होते हो, तो मैंने पहले ही बताया कि कोई समय आपको बांधता था, कोई समय आपको बांधता नहीं है। तथैव लग्नम शुद्धि तथैव, जिस लग्न में आप भक्ति करते हो वो लग्न ही शुद्ध हो जाता है। जब भगवान राम का दशरथ जी अभिषेक करने के लिए रेडी हुए तो उन्होंने वशिष्ठ जी को बुलाया कि इनका राम का अभिषेक करना है, राम को राज्य अभिषेक करना है, शुद्ध मुहूर्त निकालो। तो वशिष्ठ जी ने बोला, प्रभु भगवान राम का अभिषेक करना है तो यही लग्न सबसे शुद्ध है, जिस लग्न में आपके मन में अच्छा सुंदर विचार आया वो लग्न ही शुद्ध है, अभी कर दो। लेकिन भगवान के पिता दशरथ जी कहते हैं नहीं, तुम शुद्ध लग्न निकालो। तो शुद्ध लग्न दस दिन बाद निकला और उन दस दिनों में आप जानते हो क्या घटना घटना घटी। वो घटना ऐसे घटी कि प्रभु राम को वनवास जाना पड़ा। तो इसलिए जब भी हम आध्यात्मिक कार्य के लिए अग्रसर हो, तथैव लग्नम शुद्धि तथैव, उसी लग्न में ही आपको आध्यात्मिक कार्य करने चाहिए। तो भक्तों के लिए जो भगवान के नाम का आश्रय लेते हैं, जो भक्ति का आश्रय लेते हैं, उनके लिए कोई लग्न, कोई ग्रह कार्य नहीं करता, बल्कि उनको दुख नहीं देता, बल्कि बल्कि उनके लिए कार्य करता है। जब ग्रहण आदि कार्य, जब ग्रहण आदि राहु केतु ऊपर होते हैं, तब भी सब कुछ होता है। जब कोई प्रेग्नेंट माता जी होती है, कहते हैं उस समय माला करो। क्यों माला करो? क्योंकि भगवान का नाम लेने वाला उस ग्रहण के समय, उस समय उसको भी कुछ नहीं होता। तो आप देखो, ग्रहण के समय भी एक गर्भवती महिला पे भी कोई असर नहीं होता भगवान का नाम लेने से। तो इसलिए जब आप भगवान के नाम में, भगवान के काम में रहते हो, तो कोई नक्षत्र, कोई ग्रह आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। तो इसलिए भगवान के नाम में, भगवान के सेवाओं में लगना चाहिए। तो ये सुंदर है। और अगर पुरुषार्थ में लगते हो तो पुरुषार्थ तो भैया यही है कि जितना मर्जी पुरुषार्थ करो, पुरुषार्थ सुख और दुख के हिसाब से ही चलेगा। तो आप पुरुषार्थ ज़्यादा कर सकते हो। तो तीन चीज़ें, नक्षत्र, पुरुषार्थ और भक्ति। अगर आप नक्षत्र को फॉलो करते हो तो आप पुरुषार्थ अति करते हो तो नक्षत्र वीक रहेगा, लेकिन आपके पुरुषार्थ को डिस्टर्ब करेगा। लेकिन आप भक्ति करोगे तो यही नक्षत्र उसको सपोर्ट करेगा। तो इसलिए येन केन प्रकारेण मन कृष्ण निवेशया, यही सिद्धांत है। तो इसीलिए नक्षत्र करते हैं, कार्य नहीं करते, लेकिन जो भगवान की भक्ति करता है, जो भगवान का नाम लेता है, भगवान के संग में रहता है, उसको कोई दिक्कत नहीं होती। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.